हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हो आप लोग? मैं Indrajit Kumar स्वागत करता हूं आप लोगों को अपने एक और नए वीडियो में। तो फ्रेंड, आज के इस नए वीडियो में हम लोग देखेंगे कि मान लो अगर हम इस साल 2024 में मई के महीना में अगर हम लोग 25 लाख रुपया का फिक्स डिपॉजिट करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, एसबीआई में, तो हम लोगों का पैसा कितने सालों में डबल होगा। उसके अलावा हम लोग ये भी देखेंगे कि इस महीना का मई के महीना में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट में चेंजेस वगैरह आया है। तो चलिए फ्रेंड, ज्यादा समय ना लियो, वीडियो को स्टार्ट करता हूं। उससे पहले अगर आप लोग भी मेरे चैनल पर नए होंगे तो एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे इस यूट्यूब चैनल को, क्योंकि आगे चल के आप लोगों को और भी वीडियो बैंक से रिलेटेड हो गया, एलआईसी रेट से रिलेटेड हो गया, सारा कुछ जानकारी आप लोगों को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड, अब स्टार्ट करता हूं वीडियो को। तो फ्रेंड, जैसे कि अभी आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यहां पर फ्रेंड लिखा हुआ है State Bank of India FD interest rate May 2024। तो सबसे पहले फ्रेंड हम लोग इंटरेस्ट रेट देख लेते हैं कि अगर इस महीना मई के महीना में अगर आप फिक्स डिपॉजिट करने का सोच रहे हो या फिर करने के लिए जा रहे हो तो आप लोगों को कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलने वाला है। तो जैसे कि फ्रेंड मेरे स्क्रीन पर अभी आप देख रहे हो, यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को दो चीज समझाऊंगा। पहला यहाँ पर देखिए लिखा हुआ जनरल पब्लिक और दूसरा लिखा हुआ सीनियर सिटीजन। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस ये है, जिनका एज 18 साल से लेकर 60 साल तक हो गया है, ठीक है, 60 के अबव नहीं, 60 साल तक उनका एज हो गया है, वो जनरल पब्लिक में काउंट आएंगे। तो उन लोगों को फिक्स डिपॉजिट में थोड़ा कम इंटरेस्ट मिलेगा अगर हम लोग सीनियर सिटीजन से कंपेयर करेंगे। मतलब ये सेकेंड वाले पॉइंट सीनियर सिटीजन से, सीनियर सिटीजन में कौन काउंट आते हैं वो भी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं। जिनका एज 60 साल से एबव है, 60 साल प्लस हो गया उनका एज, तो वो सीनियर सिटीजन में काउंट आएंगे। तो उन लोगों को रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा मिलेगा as compare to general public. तो यहाँ पर फ्रेंड देख रहे हो जैसे कि 221 डेज से लेकर एक साल से कम के लिए आप फिक्स डिपॉजिट करते हो, कौन से बैंक में? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। तो जनरल पब्लिक को 6% का मिलेगा, तो उसी जगह पे सीनियर सिटीजन को 6.5% का मिलेगा। अगर बात करूंगा मैं कि दो सॉरी एक साल से लेकर दो साल से कम के लिए आप फिक्स डिपॉजिट करते हो SBI State Bank of India में, तो यहां पर जनरल पब्लिक को 6.80% का रेट ऑफ इंटरेस्ट और सीनियर सिटीजन को 7.30% का रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो फ्रेंड अभी एसबीआई में काफी अच्छा आप लोगों को मई के महीना में इंटरेस्ट वगैरह देखने को मिल रहा है। उसके अलावा बात करूंगा तीन साल से अधिक और पांच साल से कम के लिए कोई भी पैसा का आप फिक्स डिपॉजिट करते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो आप लोगों को 6.75% रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा जनरल पब्लिक को और 7.25% सीनियर सिटीजन को। उसी तरह पांच साल से अधिक और दस साल से कम के लिए कर रहे हो, मतलब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, तो मतलब जनरल पब्लिक को साढ़े छह परसेंट और उसी जगह सीनियर सिटीजन को 7.50% मतलब साढ़े सात परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलने वाला है। तो यहां पर कहा जा सकता है कि इस साल आप लोगों को इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि आप लोगों को काफी अच्छा इंटरेस्ट वगैरह मिल रहा है, ठीक है। उसके अलावा आइए मैं जो स्टार्टिंग में वीडियो का बताया था वो आप लोगों को दिखा रहा हूं।
तो यहाँ पर फ्रेंड जैसे कि अभी आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है let understand FD with example. तो हम लोग एक एग्जांपल से समझेंगे ताकि आप लोगों को मेरे वीडियो देखने के बाद आप लोगों को काफी अच्छा से नॉलेज हो जाए कि एफडी वगैरह में आप लोगों को कितना इंटरेस्ट वगैरह मिलने वाला है, कब पैसा डबल होगा आप लोगों का। तो बस आराम से फ्रेंड मेरे वीडियो को देखना है आप लोगों को घर में बैठ के और मजे लेना है, समझना है वीडियो को। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है suppose point number one, mister X sixty five year old. मतलब मान लो कि मैं यहाँ पर एग्जांपल ले रहा हूं, आपके घर में कोई पैंसठ साल के व्यक्ति है, ठीक है, वो डिपॉजिट करते हैं कितने का, तो 25 लाख रुपया यहाँ पर लगाते हैं। कौन से स्कीम में, तो फिक्स डिपॉजिट में 25 लाख डाल देते हैं। कितने सालों के लिए, 10 सालों के लिए, ठीक है। 10 सालों में उनका मैच्योरिटी डेट पूरा हो जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है देख सकते हो सीनियर सिटीजन के लिए, तो 7.5% का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, काफी अच्छा मिल रहा है दोस्तों। एसबीआई जैसा बैंक, आप सोच सकते हो कि इंडिया का सबसे बड़ा बैंक सेकंड में कहलाता है एसबीआई, फर्स्ट में आरबीआई हो गया, सेकंड में एसबीआई। समझिए कि एसबीआई से बड़ा अभी सरकारी बैंक नहीं है, ठीक है। अगर बात करूंगा तो 25 लाख इन्वेस्टमेंट हुआ था आपका, यहां पर देख सकते हो 25 लाख का इन्वेस्टमेंट है। 25 लाख के ऊपर आप लोगों का 10 साल में सत्ताईस लाख पचपन हजार आठ सौ तिरासी सॉरी तिरसठ रुपया मिल रहा है। यहाँ पर देख सकते हो कितना मिल रहा है, twenty seven lakh fifty five thousand eight hundred seventy three. कितने सालों में मिल रहा है, 10 सालों में। तो जो दोनों को हम लोग ऐड करेंगे 25 लाख प्लस यहाँ पर देख सकते हो, सॉरी दोस्तों यहाँ पर 25 लाख होता है और यहाँ पर 27 लाख, मतलब यहाँ पर बात को समझिएगा एक मिनट, यहाँ पर एडिट करने में थोड़ा मिस्टेक हो गया। यहाँ पर 25 लाख होता, यहाँ पर सत्ताईस लाख पचपन हजार आठ सौ कितना हो रहा, तिहत्तर रुपया, ठीक है। दोनों को ऐड करेंगे तो fifty two lakh fifty five thousand eight hundred seventy three rupees आप लोगों को मिलेगा। मतलब बावन लाख पचपन हजार आठ सौ रुपया के करीब आप लोगों को 10 सालों में मिलेगा। तो कहा जा सकता है कि दोस्तों एसबीआई में आप फिक्स डिपॉजिट कर रहे हो या करने का सोच रहे हो तो इस टाइम एसबीआई में इन्वेस्टमेंट के लिए काफी बढ़िया समय है। आप लोगों को देख रहे हो कितना अच्छा पैसा मिल रहा है। अब ये तो हो गया दोस्तों कि आप लोगों को इंटरेस्ट रेट पता चल गया। अब मैं एग्जांपल से आप लोगों को समझा दिया कि 10 सालों में आप लोगों का पैसा डबल हो जाएगा। लेकिन एक चीज यहाँ मन में डाउट होगा कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट एसबीआई में मांगेगा आप लोगों से। क्या आप जाओगे तो बोलोगे मेरे पास 25 लाख रुपया एफडी कर दीजिएगा मेरा 25 लाख का, तो इस तरह होगा? आप लोगों से कुछ प्रूफ मांगेगा, ये पैसा कहाँ से लाए हो, सारा कुछ मांगेगा डॉक्यूमेंट वगैरह। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या आप लोगों से मांगता है। तो बस बने रहे 5 मिनट दोस्तों, 2-3 मिनट का और वीडियो होगा ज्यादा से ज्यादा, आप लोगों को केवल देखना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ features and benefit of SBI fixed deposit, तो क्या क्या है वो भी देख लेता हूं हम लोग। तो सबसे पहले तो फ्रेंड आप लोगों को मैं यहाँ पर बता दूं कि यहाँ पर देखिए अभी के टाइम में आप लोगों को एफडी वगैरह में लोन का काफी अच्छा मिल रहा है। मतलब अगर मान लो आप 25 लाख का मैं एग्जांपल दिया हूं, 25 लाख को आप फिक्स डिपॉजिट कर दिए, लेकिन इन केस मान लो 10 साल के अंदर आप लोगों को लोन का जरूरत है तो आप उसका 90% का लोन भी ले सकते हो। ये काफी अच्छा बेनिफिट दे रहा है। मान लो इधर आपका 25 लाख डिपॉजिट हो गया फिक्स डिपॉजिट स्कीम में 10 सालों के लिए, आपको 10 सालों में कितना मिलेगा, तो 55 लाख था ना कि बावन लाख था, बावन लाख था, बावन लाख तो उधर सेव है आपका मिलेगा ही। इधर अगर आप चाहते हो लोन वगैरह लेना तो 25 लाख का 90% आप लोन भी ले सकते हो, ठीक है। ये एक फैसिलिटी अच्छा दिया गया है। उसके अलावा बात करूंगा कितने दिन से लेकर कितने साल के लिए कर सकते हो, तो मिनिमम 7 दिन है और मैक्सिमम 10 सालों के लिए आप फिक्स डिपॉजिट कर सकते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। 10 साल के बाद आप और भी कर सकते हो। 10 साल के बाद जब आपका कंप्लीट हो गया तो उसी पैसा को अगर आप लगाना चाहते हो तो उसी पैसा को दोबारा से आप फिक्स डिपॉजिट कर दीजिए। आप लोगों के ऊपर 10 साल के लिए कीजिए, 5 साल के लिए कीजिए, ये भी हो गया एक अच्छा पॉइंट आप लोगों के पास। उसके अलावा बात करूंगा यहाँ पर सीनियर सिटीजन के लिए, तो आप लोगों को दोस्तों मैं बता दूं जानकारी के लिए, अगर आप एफडी का सोच रहे हो तो एक चीज आप लोगों को मन में रखना होगा, अगर घर में आप लोगों का कोई सीनियर सिटीजन है, मम्मी हो गई, आपके पापा हो गए, जिनका एज 60 से एबव है, तो उनके नाम पे कर दीजिए, क्योंकि उनके नाम पे आप लोगों को काफी अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। अगर हम लोग जनरल पब्लिक से कंपेयर करेंगे तो जहां आप लोगों का 10 लाख का 20 लाख होता है जनरल पब्लिक के नाम पे, वहां पर 10 लाख का 22 लाख होगा सीनियर सिटीजन के नाम पे। जब आप कर ही रहे हो तो अपने मम्मी पापा के नाम पे कर दो, अपने नाम पे तो कर ही सकते हो, ठीक है। उसके अलावा बात करूंगा कि यहाँ पर मिनिमम कितना रुपया तक का आप डिपॉजिट कर सकते हो, तो मिनिमम 1000 रुपया का डिपॉजिट कर सकते हो आप। आप चाहते हो बहुत ज्यादा आपके पास अमाउंट नहीं है तो मिनिमम 1000 का भी डिपॉजिट कर सकते हो, मतलब फिक्स डिपॉजिट 1000 का कर लीजिए मिनिमम अगर आप चाहते हो तो। उसके अलावा बात करूंगा ये कौन कौन सा डॉक्यूमेंट का वो दिखा दूं मैं आप लोगों को, ज्यादा समय नहीं लूंगा। और तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हो लिखा हुआ है, सबसे पहले यहाँ पर देखिए एड्रेस प्रूफ के लिए आप लोगों का मांगता ही है, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, दूसरा मैं टेलीफोन बिल या फिर पासपोर्ट, इनमें से 3 होगा आप लोगों का काम बन जाएगा। मान लो मैं मान लिया इलेक्ट्रिसिटी बिल नहीं है, टेलीफोन बिल नहीं है, पासपोर्ट भी नहीं है, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी कार्ड है, इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट तो होगा आप लोगों के पास, उससे काम बन गया यहाँ। उसके अलावा यहाँ पर और एक चीज दिखा दे रहा हूं मैं, यहाँ पर देखिए आइडेंटिटी प्रूफ के लिए क्या चाहिए, passport, DL, voter card, Aadhaar card, DL मतलब ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से कोई एक होगा आप लोगों का काम बन गया। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मैं मिलता हूं अगले वीडियो में आप लोगों के लिए, और ऐसे अपना फीडबैक दीजिएगा कि कैसा लगा मेरा वीडियो, और चैनल पर नए होंगे तो एक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मैं आप लोगों से अगले वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए धन्यवाद।